हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में, जहां मैं आप सभी के agriculture mentor and course counsellor आपको बताने वाला हूं कि बीएससी ऑनर्स agriculture जो भी एस्पिरेंट CUET 2024 के थ्रू या ICAR के थ्रू इस बार बीएससी ऑनर्स agriculture में Admission पाना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए क्या एक expected score हो सकता है, क्या कट ऑफ जो है हो सकता है। ये सब जो हम लोगों ने लास्ट जो आपके प्रीवियस ईयर में जो भी एग्जाम्स हुए हैं उन्हीं के जो एक expected cutoff जो गया था उसी के अकॉर्डिंग जो हम लोगों ने उसी के एनालिसिस के बाद ये प्रिपेयर किया है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अलग अलग category wise BSc honours agriculture में Admission पाने के लिए BHU में क्या कट ऑफ हो सकती है और आपके जो है ICAR के थ्रू यदि आप Admission पाना चाहते हैं तो आपका कट ऑफ क्या हो सकता है, category wise one by one हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर हम बात करें Basic Siksha की, तो Basic Siksha आप सभी को CUET और ICAR के लिए जो है लाखों बच्चों को गाइड करके हमारे स्टूडेंट्स जो है अलग अलग रेस्पेक्ट रेप्यूटेड agriculture university में अपने कोर्स को जो है परस्यू कर रहे हैं, चाहे वो agriculture हो चाहे वो agriculture से अलाइड कोई भी कोर्सेस हो। तो आप सभी के लिए जो है जो भी students agriculture and allied courses की प्रिपरेशन करें उन सभी के लिए जो है सबसे सटीक एंड इंफॉर्मेटिव कंटेंट होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें बीएससी ऑनर्स agriculture में, तो जो भी बच्चे इधर आपने ICAR के थ्रू ऑप्ट किया हो या फिर आप CUET के थ्रू ऑप्ट कर रहे हो बीएससी ऑनर्स agriculture, आप लोगों ने जो है यही चार तरह के सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, तीन डोमेन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो है आपने यही चार तरह के लिए होंगे। कुछ बच्चे पीसीबी लिया होगा, कोई बच्चे ने पीसीएम लिया होगा, किसी ने एबीसी ली होगी, तो किसी ने पीसीए लिया होगा, एज पर आपके जो रिक्वायरमेंट्स थी जो भी यूनिवर्सिटीज की या ICAR की। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि आपने कोई भी सब्जेक्ट जो भी चूज किया है, आपकी जो CUET की merit बनेगी वो तो आपके यूनिवर्सिटी वाइज आपका बनेगा। जैसे पार्टिकुलरली हम बात करें BHU की merit जो बनेगी वो आपका पीसीबी या फिर पीसीएम या फिर जो है आपका एबीसी के बेसिस पे बनेगा। इसी तरीके से जब ICAR की जो merit बनेगी तो as per domain of twelfth है ना, as per domain of twelfth board है ना, डोमेन ऑफ 12th बोर्ड यानी कि 12th बोर्ड में जिसका जो डोमेन था उसके अकॉर्डिंग बनेगा। जैसे कि यदि मान लीजिए किसी का पीसीबी से बनेगा, किसी का पीसीएम से बनेगा, किसी का एबीसी से बनेगा या फिर किसी का पीसीए से बनेगा। जो भी तीन डोमेन सब्जेक्ट आपके 12th में रहे होंगे आपके 12th बोर्ड में, उसी के अकॉर्डिंग आपकी जो है ICAR के लिए जो आपकी merit बनेगी। ठीक है, अब जब ये दो आपके क्राइटेरियाज थे कि किस बेसिस पे आपका merit बनेगा, यानी कि तीन सब्जेक्ट यानी कि टोटल जो है आप लोगों के जो फुल मार्क्स थे जिसके अंदर मैं कट ऑफ बताने वाला हूं वो आपका 600 में आपका जो है कितना मार्क्स आना चाहिए उसके बात कर रहे हैं। ठीक है, जब भी आपके तीनों अलग अलग डोमेन सब्जेक्ट्स के मार्क्स जोड़ दिए जाएंगे तो अगर हम पार्टिकुलरली बात करें BHU के लिए तो general category के लिए जो है 480 नंबर प्लस जो है एक्सपेक्ट करना है। हालांकि हम अभी पेड सीट की बात नहीं कर रहे, पेड सीट के दौरान क्या होता है कट ऑफ थोड़ी और नीचे गिरती है, लेकिन हम लोग अभी रेगुलर सीट की बात कर रहे हैं तो यहां पर 480 प्लस जो है general कैंडिडेट्स के लिए, 400 प्लस जो है ICAR के थ्रू general कैंडिडेट्स अपना टारगेट कर सकते हैं कि 400 प्लस रहेगा तो उनको कहीं ना कहीं एक रिप्यूटेड अच्छे कॉलेजेस मिल जाएंगे। हालांकि मॉपअप राउंड के दौरान कभी कभी क्या होता है आपको 350 340 पर भी general कैंडिडेट्स को कॉलेजेस अलॉट हो जाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द चांसेस जो प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे हम बता रहे हैं। उसके बाद OBC की बात अगर करेंगे तो 460 प्लस जो है आपका BHU के लिए और 380 प्लस हम लोग टारगेट करेंगे अगर कोई ICAR के थ्रू कॉलेज ले लेना चाहता है तो। अगर हम बात करें EWS कैंडिडेट के लिए 460 टू 470 जो है आपका होना चाहिए BHU के लिए और 370 से 380 मार्क्स जो आपका होना चाहिए किसके लिए, अगर ICAR के थ्रू कोई भी स्टूडेंट्स अगर अलग अलग agriculture university में जाना चाहता है तो। अगर हम बात करें एससी कैंडिडेट के लिए तो BHU में आपका जो है यहाँ पे 400 नंबर है, तो अगर हम बात करें ICAR के थ्रू तो 350 पर जो है आपको कॉलेजेस मिलने के चांसेस रहते हैं। हालांकि कई बार आपको 300 पर भी कॉलेजेस बच्चों को अलॉट हुए हैं मॉपअप राउंड में, लेकिन अगर हम बात करें एसटी के लिए तो यहाँ पे 380 नंबर के आसपास जो आपका BHU के लिए मांगा गया है अगर, तो 320 प्लस में जो है आपको ICAR के थ्रू एसटी कैंडिडेट्स को कॉलेजेस अलॉट हुए हैं। हालांकि अगर देखेंगे तो मॉपअप राउंड्स में जो ये कट ऑफ्स हैं ये थोड़े से और ज्यादा नीचे गिर जाते हैं, लेकिन एक कहीं ना कहीं एक सेफ स्कोर के तौर पे जो हम लोग इसको कंसीडर कर सकते हैं यदि हम बीएससी ऑनर्स agriculture परस्यू करना चाहते हैं CUET या ICAR के थ्रू। तो ये छोटी सी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और इसी तरह के इंटरेस्टिंग और अमेजिंग कंटेंट्स को भी जिसपे आप चाहते हो कि हम और हमारी टीम वीडियोस लेकर आए उसको जो है कमेंट सेक्शन में जरूर से मेंशन करिएगा। इस वीडियो में इतना ही करेंगे, फिर मिलेंगे आपके साथ अगली वीडियोज में। धन्यवाद।